सारे बच्चों आशा करती हूं आप सब स्वस्थ हैं और यह है आपकी English Worksheet No.72 जो आज आपको 31st December 2020 को करनी है बिटा आज आपका Last Day of 2020 2020 का Last Day है हमारी 2020 की Last Worksheet जो आपका Syllabus Literature से पार्ट खतम हो चुका है तो अब grammar स्टार्ट हो चुकी है यह है इंटीग्रेटेड ग्रामर वर्क्षीट जो टॉपिक्स आप अल्रेडी कर चुके हैं बोडाल कर चुके हैं तो अब आपका उसी का आगे करेक्ट फॉर्म अब वर्ब कॉनसी होगी सब्जेक्ट वर्ब कनक इंटरेक्ट इंटरेक्ट स्पीच भी बोलते हैं तो फॉर्स क्वेशन है फिल इन दा ब्लांग्स भाई चूजिंग करेक्ट ऑप्शन फॉर्ट अनि फॉर्ट अफॉर्स अंटेंस गिवन बिलो तो बिटा फॉर्स अंटेंस जो है आई हाव कॉम्प्लेट दगोर्स आई- बिगन दर रिवीजन नाओ आज यू किन और सिए आई हाव कंप्लीट यानि की प्रेजन परफेक्ट टेंस अर्मुझे अब क्या करना शूरू कर देना चाहिए या बहुत जरूरी है यह करना तो बिटा यहाँ यहाँ पर चैन सकता या में नहीं आएगा बिल्कुल सही, must यह बहुत जरूरी है कि अब मुझे क्योंकि कोर्स कंपलीट हो गया है तो अब आपको भी जैसे रिवीजन शुरू करनी है यह must है आपके लिए Siu-Worried About John C's Health Siu, जो थी John C's Health के लिए worried थी तो बिटा यहाँ पे देखिए, worried हमें इंडिकेशन दे रहा है, past tense अब has, was, is तो past tense में इस तो है नहीं, नहीं है, as है तो अब elimination method से दो तो बिल्कुल अलग कर सकते हो अब यहाँ पर क्या answer आएगा was, Siu was worried about John C's Health Now next is Can Dash help me with this question अब क्या कोई मेरी मदद कर सकता है इस प्रशन को हल करने में, तो जब कोई मेरी मदद कर सकता है, इस प्रशन को हल करने में sentence बनता है तो बिटा देखिए, many यहाँ counting के लिए many तो यहाँ नहीं आएगा यह everybody, हर कोई, तो भी नहीं है कोई भी नहीं, तो nobody भी answer नहीं होगा, तो आपका elimination method भी अगर आप लगाएंगे समझ के साथ, आपके understanding के साथ, तो आप correct option को पकड़ सकते हैं, और MCQs MCQs are really very scoring, बिटा आप देखिए, अगर answer आपको idea भी मिल रहा है चार option मिल रहा है, और चार में से दो तो बिलकुल ऐसे जिनको आप eliminate कर सकते हैं, और अगर आपको understanding है, तो दो में से जो सही answer है, आप 100% surety के साथ उसको mark कर सकते हैं, और आपके ये total marks आप receive कर सकते हैं तो 40 marks बहुत बड़ा होता है बिटा, 50% of the question paper आपको objective type मेलेगा इसलिए अच्छे से objective type questions को solve करने का तरीका समझी है, उस पर hint देखिए hint होता है, जिस हिंट को understand करके आप 100% sure हो सकते हैं कि answer क्या है ना बीनुस friend, बीनु का जो friend है, डाश राइटिंग इस roll number incorrectly on the worksheets, worksheets पर अपना roll number गलत लिख रहा था, रहा था अब उसके understand करिए उसका meaning before इससे पहले, बीनु नोटिस एंड पॉइंट इट आउट टो हिम, बीनु ने जब उसको notice किया, तब उसको point out किया, उसको बताया, जब उसकी जानकारी में ये बात आई, उससे पहले वह गलत रिख रहा था, तो कौन सा हो गया, पास continuous chance पेटा, पास continuous chance जो है, उसमें क्या यूज होता है, यहाँ इसने second आपको बता दिया कि ये पास यहाँ पर be noose friend है, friends नहीं है तो यहाँ पर अगर was और word दोनों दिये होते, तो भी आपको पहचानना आना चाहिए तो singular के लिए क्या use होगा, be noose friend, एक single person तो उसके लिए आएगा was, तो आपका आंसर है was, तो ये past chance कि ये जैसे इस तो वैसे भी नहीं था, और ये perfect tense में जा रहा है, ये हमारा past perfect continuous और present perfect continuous में जो कि यहाँ पर नहीं है, क्योंकि उसकी क्या पहचान है past perfect continuous और present perfect continuous में एक तो since और for का use होता है और कोई समय दिया होता है, जिससे वो relate कर रहा होता है, तो इसलिए अब आपके मैं answers एक बार फिर से जो अभी तक हमने किया है उसको mark कर रही हूँ, first में, first में आपका answer है must, M-U-S-T, must I have completed the course, I must begin the revision now, Sue was, Sue was worried about John C's health can somebody, क्या कोई, कोई के लिए क्या आएगा, somebody can somebody help me with this question, इस question में कोई मेरी मदद कर सकता है then we can move to the next part, that is part 4, और Bino's friend तो यहाँ पर Bino's friend जो है बिटा, Bino's friend was writing यहाँ पर क्या आएगा, was writing his role number incorrectly on the worksheets before Bino noticed and pointed it out to him now I refer to, I refer to dash variety of resources while writing dash article तो बिटा, एक article को लिखने के लिए, एक article को लिखने के लिए तो आपको पता है, यहाँ पर क्या है, यह articles का use आपको बताया गया है a, an, और दा का use बताया जा रहा है तो आप a किसके साथ use करते हैं, consonants के साथ यानि कि a, e, i, o, u को छोड़के, consonant sound जहां पर होगी, वहाँ एक के लिए a use होता है an कहां होता है, vowels के साथ, a, e, i, o, u, जो vowels हैं इनके साथ क्या होता है, an use होता है तो यह article, article a से a अवाज आ रही है, आप sound को पहचानिए, vowel sound है तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ आ जाएगा तो यहाँ तो an option आपको पता चल गए और कौन-कौन से option में an है अगर आपको यह पता चल गया, तो automatically आपको पता चलता है विराइटी के साथ क्या हैगा, a variety of resources while writing an article Now, if you have studied really hard, अगर आपने अच्छे से पढ़ाई की होती सच में अच्छे से पढ़ाई की होती, you dash be able to answer at least 75% questions तो अगर आपने अच्छे से पढ़ाई की होती, आप 75% questions है वो आप अच्छे से कम से कम कर सकते थे, 75% paper आप कर सकते थे तो बेटा, अगर आपने अच्छे से करी होती पढ़ाई, तो आप imagine कर रहे हो शमता आपकी वहाँ पर है, लेकिन वहाँ शमता से ज़्यादा वह imagination है तो जहाँ imagination होती है, वहाँ पर क्या use होता है, would आप उस situation को imagine कर रहे हो कि ऐसा होता, you would be able to answer to at least 75% of questions, तो यहाँ should तो आएगा ही नहीं कैसा होना चाहिए तो है ही नहीं, तो shall भी नहीं है, you shall, you shall be able to, अगर आपने किया होता, यहाँ पर यह past tense चल रहा है, यह past में अगर आपने करी होती, past में, have studied, तो यहाँ पर क्या आएगा, आप imagine कर रहे हो कि वह situation होती कि आप 75% questions कर चुके होते हैं, तो यहाँ क्या आएगा answer, would, तो मैं एक बार फिर से आपको यह answers बता रहे हो, क्योंकि वह mixing ना हो जाए, तो यहाँ was, then A.N. and B.N.U.'s friend was writing his role number incorrectly on the worksheets before B.N.U. noticed and pointed it out to him, next I refer to a variety of resources while writing an article, एक article लिखने के लिए मैंने बहुत सारी जगह से चेक किया, सारा information लिया, resources से, उसके बाद मैंने वो पार्टिकल लिखा, if you have studied really hard, अगर आपने सच में अच्छे से पढ़ाई की होती, तो क्या situation होती, you would, you would be able to answer at least, आप कम से कम 75% questions के answer कर सकते थे, तो आप देखिए, next question, question number 2 जो आया बेटा, वो है आपका, choose the correct option to fill the blanks to complete narration given below, तो narration को ही है, आप direct, indirect बोलते हैं मिटा, तो direct क्या speech होती है, direct जैसे dialogues दिये गए है, direct और indirect जैसा अब हम उस चीज को report कर रहे हैं, उस चीज को बता रहे हैं कि इसने ऐसा कहा उसने ऐसा कहा और उसके sense को बिलकुल नहीं बदलना होता, हमें sense भी रखना है, collection of words भी यूज करना है, तो हमें याप पर क्या हमारे वो जो rules है, जो हम narration पहले कर चुके हैं, बहुत सारी worksheets इस पहले कर चुके हो, उसको एक आपके चानल पर ही अवलेबल हैं, आप narration डालेंगे, direct indirect डालेंगे, तो आपके वही worksheets, आपके copy में भी आपने की होई हैं, अगर समझना चाहें, तो आप वो वीडियो दुबारा refer कर सकते हो, उसको फिर से एक बार अपनी जो worksheets हैं, वो आप एक बार worksheets को दुबारा द देखिए, मैं नीचे description में भी डाल देती हूं, उसका link आपको description में दे देती हूं, जो narration के already worksheets आपके आचुकी थी, आप उनको एक बार जब दुबारा refer करेंगे, आपकी जो worksheets आई थी, तो आपको सारे rules दुबारा याद आ जाएंगे, जिसमें कि आप present को, पास्ट में change होता है, अगर present continuous है, तो past continuous होता है, present perfect है, तो past perfect में change होता है, इसी तरह से अगर past perfect है, तो past perfect continuous में change होता है, तो भटा, आपको वो चीज़े देखनी है, कि आप कौनसा स्टेंस है किसमें चेंज होगा वो रूस जब आपको अच्छे से याद रहेंगे तो आप उसको अच्छे से कर पाएंगे और कोई गलती नहीं होगी आप देखिए इसमें भी हिंट्स होते हैं अब हम उन हिंट्स को उन रूस के बेस पे देखते हैं बहुत इजी संट किर्थी डिलीटि ऊइमेल ऊसकता है कि पता परिशान थी तो वो पूण में पूचल क्यूं परिश्यान हो अखिर वाट इसदे मैटर क्या चपिति ने जवाब दिया डिलीटिọn इमेल पूणंश माई क्यों कि या तुमने डिलीड तो किई ने क्या जवाब दिया है इट यह वो मुझसे गलती से हो गया अब हम स्टार्ट करते कि इसमें क्या हमें हिंट मिल रहे हैं देखिए पूनम आज्ड आज क्यों आया बिटा आज जाएगा जब भी question पूछा जाएगा या पूनम ने question पूछा था what is the matter तो आज अगर नहीं दिया होगा और option में ask this से शुरू हो जाए और said told से शुरू हो जाए तो जहां पर भी question mark है question पूछा जा रहा है तो आज दा गया पहले तो इसका यूज देखिए then what is the matter जहां पर भी wh family के words हैं who when how where what why तो यह सारे डब्ली family जो words जो question formation के लिए होते हैं जब भी इन से start हो रहा है question इन से start होगा तो हमें किसी connector की जरुरत नहीं है तो यहां सबसे पहला option तो खतम हो जाता है कि यहां the that नहीं आएगा तो अब देखिए या तो वह उसी से शुरू होंगे या फिर इफ से शुरू होंगे और इफ शुरू होगा तो यह डब what नहीं आना चाहिए तो यह दो options तो आपके बिल्कुल खलत बिटा हो गया कि वह eliminate हो गया इसको बोलता है combination method यानि कि आपने उसको अलग कर दिया कि यह तो बिल्कुल गलत है कि देन पूनम आज किर्थी वोट अब आज हो गया पास्टेंस में बात हो चुकी आप बता रहे हो तो तभी present किसमें चेज़ हो जाता है पास्टेंस में तो प्रेजिन को जब पास्टेंस में चेज़ करन तो आप उसका जो बिटा हिंट है उसको पहचानना है तो क्या संटेंस हो जाएगा पूनम आज किर्थी वोट दा मैटर वोस तो आपका यह आंसर है देन आप हम अगला आगे देखते हैं यह आपका थर्ड ऑप्शन जो है यह ठीक है इसमें नेक्स है हमारा वी पाट किर्थी ने जवाब दिया आई डिलीटेड एन इमेल अब किर्थी ने जवाब देना है किर्थी रिप्लाइड यहां तक तो आएगा दाट कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया तो इफ नहीं आना चाहिए अब किर्थी ने रिप्लाइड दिया डाट डिलीटेड पास चै चेंज करना है तो जब path perfect में change करना है भीटा तो path perfect में had आ जाता है subject plus had plus third form of main verb plus object तो जब आपका had और third form of main verb और आगे connector लग जाएगा that तो किर्ती क्या है girl है she to she तो सब में that she तो तीनों में आगया जो बाकी बच्चे में हमारे पास अब हमें had की presence बताती है कि past perfect कहां पर है तो बिटा if वाला तो already हम cancel कर चुके है तो हमारा सही answer कौन सा है that she had deleted an email तो हमारा answer आजाता है यहां पर आपका third part और यहां पर हमारा है fourth part that she had deleted an email तो इस तरह से बिटा आपको दो का hint मिल गया next पर जाते है तो next है हमारा पूनम अब पूनम ने उससे कहा कि उससे delete हो गया तो पूनम ने क्या कहा देखिए पूनम ने पूछा why अब पूनम का सिर्फ हमारा पास why है लेकिन हमें पूनम ने question बूचा है न तो question बूचने पर सबसे पहले हमें पता है कि question पूछने में क्या use होता है asked, तो वो तो सब में asked, then why wh family word, तो why से शुरू होगा, अब wh family asked अब हमें क्या देना है क्या कहा उसने पूनम asked why she had deleted the mail अब उसने पूछा है न कि why she had delete, delete तो हो चुकी है यह आप था न, she had deleted उसने का शी उससे delete हो गई है तो अब यही यहाँ पर use हो रहा है asked why, देखो बिटा why के साथ that है तो यह तो गलत हो गया यहाँ पर has है तो यह present नहीं होगा present perfect नहीं होगा then ask why she deleted the, तो यहाँ पर हमारा has have का use ही नहीं है तो यह गलत है तो हमारा सही कौन सा है हमारा option सही है option number four पूनम asked, क्योंकि उसने question पूछा था पूनम asked why, why के साथ पहले कोई connector नहीं आएगा why she had आपको यहीं पर पता चल चुका है she had deleted अब why she had deleted क्या delete किया था, the mail तो sentence आएगा why she had deleted the mail, तो आपका answer number कौन सा हो गया है, यह आपका है fourth option, यहाँ पर third यहाँ पर आपका अब यहाँ पर देखें यहाँ पर आपका fourth and then again fourth अब आप इससे समझ आ गया होगा बिटा आपको कि हमें hint मिलता है उस hint को हमें पहचानना सीखना है now covid appropriate behavior keep maintaining physical distance of six feet or two yards follow hand hygiene wash your hands regularly with soap and water as well as wear a mask, बिटा बिना किसी काम के घर से बाहर नहीं जाएए अपने घर में अपने फ्रेंड्स को सभी प्रियर जनों को यही समझाएए कि आपको बाहर नहीं जाना है लोग बाहर जो है बिटा आप नहीं पहचान सकते किसी को कोई infection है या वो कहां सी आया है तो हमें हर guideline को follow करना है बिना बाद घर से बाहर नहीं निकलना है यह हम सबकी जिम्मेदारी है we must follow all the guidelines तभी हम कोविट को हरा पाएंगे देखिए कोविट 20 भी वेरियेंट आ चुका है और हम अगर जागरुक नहीं होंगे अगर हम अवेर नहीं होंगे तो यह हम सबकी health की बात है इसी वज़े से देखो कभी ऐसे नहीं हुआ कि government आप सबको इस तरह से हमारी सरकारा में बंद करके हमारी सुरक्षा के लिए हमें घर पे बिठाया हुआ है आप सबको घर बैठके ये यूट्यूब के मादियम से वाक्षीट के मादियम से पढ़ाया जा रहा है ताकि हम सब सुरक्षीत रहें जान है तो जहान है इसलिए आपको अपना भी ध्यान रखना है अपने प्रियजनों का भी ध्यान रखना है उनको भी जागरुग बनाना है ये हम सब की जिम्मेदारी है हमें अवेर रहना है हम सब को रोकेंगे और टोकेंगे ताकि सब इसको फॉलो करे I hope you all enjoyed आपको अच्छे से समझ आया आपको हिंट भी पता चले कि हमें काम कैसे करना है and hope for the best for all and happy new year in advance आप सभी के लिए हम सभी के लिए नया साल बहुत सारी खुशिया लेकर आए सुख समरिदी लेकर आए अच्छे स्वास्त सबका स्वास्त अच्छा बना रहे और सभी मिलकर एक दुसरे का ध्यान रखेंगे आप new year wishes के साथ सबको healthy अच्छे स्वास्त की wishes भी दीजिए सबको guidelines के लिए भी aware करिये कि हम सबको मिलकर covid को हराना है और वापस अपने हर चीज को enjoy करना है so take care keep learning and enjoying stay blessed and healthy have a nice day and be in touch जैसे ही बेटा कुछ भी information होगी अभी आपकी छुटियां शुरू हो रही है एक जन्वरी से तो कोई भी important information या lessons की जो summary, question कुछ भी जो integrated grammar exercises जो possible होगा मैं आपके लिए डालूँगी तो आप subscribe करके bell icon press कर दीजे ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपको notification मिल जाए और आप उसे time से समय से पढ़ सकें समझ सकें and keep learning अब आपका revision करने का time है you must start your revision and all the best for the coming year ahead happy new year once again thank you